हेलो अबरीवान कैसे हो आप सभी लोग वेलकूम तो माई यूटूब चैनल आज अपने चैनल पर आई है 125 केटियम जैसे कि आप देखरो मैं इसका करूंगा रिव्यू इसमें आपको क्या कमया मिलती है क्या खूबिया है और कैसे यह अपना डेली परपस में यूज सकती है चलो शुरू करते हैं इसकी इंगर में रिपाइमेंट कितनी है इसका इंग्जोस्ट के वाज जैसे कि आप देख रहे हो क्लिपून हैंडल बार के साथ मिलके अपने को केटियम वाटिफाइब केटियम वाटिफाइब में अपनको मिलता है 124.7 cc का इंजन फोस्टो लिक्विड कूल भी मिलता है इसमें अपने को कि टेकनोलजी के साथ मिलता है अपने को केटियम वाटिफाइब इसमें 125 के साथ से अपनको फीचर्स जो मिलते हैं 200 के फीचर्स मिलते हैं वही सेम लोक मिलता है जो हमें अपना मिलता है 390 में वो 200 में सब कुछ सेम मिलता है सरफ इंजन 125 सी मिलता है इसमें अपनको मिलता है LED डियाल्स टू हैलाइट्स एक हाई बीम ये लो बीम प्रोजेक्टर हैले में मिलते अपने को इंडिकेटर अपनों को LED मिलते हैं इसमें पीछे भी LED इंडिकेटर है मैंने थोड़ी लोकेशन चींज किया है उस रोड पे तो वीकल्स बढ़े बहुत आ रहे थे उनका इनोश्व करा बहुत था बीच में बीडियो बहुत कट करनी बढ़ी ची इसमें अपने को मिलती है प्रेंट में अपने को मिलता है 110 x 70 और 17 टायर रेडियल टायर के साथ आती है 125 फ्रांट में अपसाइड डाउन शोकसंग नोबर है बाइबर के ब्रेक मिलती है स्टिंगल चैनल एबेस मिलता है अपने को मिलता है 300 mm का फ्रेंट डिस्क अब अपने चलते हैं रेयर टायर में रेयर टायर में भी अपने को रेयर टायर मिलता है रेडियल 150 by 60 17 इच का टायर मिलता है अपने को अपने को रेडियल टायर 230 mm का रेयर डिस्क इसमें सरफ सिंगल चैनल एबेस है फ्रेंट में अपने को ओरेंज कलर के यह बीए सिक्स का वेरेंट है इसमें बस एक एक मेजर फरक है बीए सफोर वाले में पाई जो अग्जोस्ट पाइप था वह उपर से जा रहा था बीए सिक्स में नीचे से आ रहा है एक्जोस्ट का पाइप यह नीजे से है यह बस थोड़ा मेजर फरक है बाकि सब कुछ सेम है प्लियन की सीट थोड़ी सी सोफ्ट है पहले के मुगाबले थोड़ा कंफटेबल है रैडिंग वाली सीट तो वैसे ही है हाड इसमें शिक्स स्पीड गेर बॉक्स में दा अपने को जो की 125 cc के इसाफ से दो गेर जाना है वैसे चार गेर मिलते हैं अनदर बाइक में बहुत फिनिशिंग अच्छी कर रखी है यह क्रेटिम वालों ने इसकी अग्रेसिव लोक है इसमें एक केटलेटी कनवर्टर भी आता है कंपनी में से ही अब आते इसकी पावर पे केटिम 125 का जो इंजने पावर प्रेदूस करता है 12 अनम टॉर्क और 14.5 पियस मेक्स पावर केटिम इसमें ग्राफिक्स भी चेंज है यह इसमें इतना बड़ा आर्सी लिखा हुआ है केटिम का डेटिटु रेस नीचे में ब्रेंडिंग होती है सीट के पीछे आर्सी 125 की अब अपना आते है इसके फ्यूल टैंक में 9.5 लीटर का स्मट फ्यूल टैंक है जो कंपनी बोलती है 10 लिटर का है मैक्स यह इसमें साड़न लिटर अपना पेट्रोल आता है इसमें टैंक में क्लिप ओन हैंडल बाहर है यह देखे इसका इंस्रूम्ट कलब प्लस्टर इसमें फ्यूल गेज इंजन टंप्रेच्चर स्पीड गेर साइड स्टेंड का आ रहा है वह नोटिफिकेशन 13-100 rpm तक जाता है यह अपना इंजन का है यह ABS का है यह न्यूटल का यह इंजन वर्मोन का यह इंडिकेटर यह हाई बिम लो बिम का और इसमें अपनों को मिलता है 1977 mm लेंथ और इसमें अपनों को मिलता है 1341 mm वील बेस जो स्पोर्ट स्राइडिंग के हिसाब से बिल्कुल अच्छा है बाइक कोर्णर पर स्लिप बगारे नहीं करती जो वीली बेस जो रखाए के यह अपर पीछे चलते हैं इसमें मिलता है जो घरवाले होते हैं उनको बाहर जो शोपींगर करने जाते हैं उसको बिठा सकते हैं पिछे केटियम 25 अपन को मिलता है ट्रेलिस फ्रेम के साथ जिस जो अपनी चैसी है बहुत ही मजबू चैसी उसकरता है केटिम इंडिया यह अपनको मिलती है ऑन रोड प्राइस पर है जो 1,81,000 शोरूम प्राइस जो है बाकी लुक के हिसाब से जो गेटिम ने रखा है बहुत अच्छा प्राइस रखा है फीचर से जो रखे अपने बट बढ़िया है जो इसका अलोई है जो पहले से हलका किया हुआ है देखो इसका वेट में वेट रिदूस किया हुआ है पह इस पर आप सिटी राइड गरो या फिर अपना हाइवे राइड बिल्कुल कंफेटेबल है एपने दिक्कत होगा थोड़ा जो हाथ के थम्स होते है इस पर थोड़ा बजन जादा आता है इस पर धर्द होता है थोड़ा सा बाकी या बट रेगुलरी चलाते है तो ठीक हो ज से अपन को इसमें मालेज मिलता है हाइवे पर मिलता है 45 km, almost per기자 था house अगर अपने इसके हैंडल बार के ओर तरफ चलें तो इसमें अपनको मिलता हाइवीम लो बीम पासिंग इंडिकेटर लेफ्ट रेड इंडिकेटर होड और राइट साइड मिलता है इंजन के स्विच और सरफ स्टार्ट बाकी लोग के हिसाफ से बहुत अच्छा है केटियम सब की नजरों में आता है केटियम जो है अपने इंजन से पूरी पावर वसूल करता है इस हाई कंप्रेशन पे जो अपना इंजन है केटियम का हीटिंग इश्यू बिल्कुल भी नहीं है वाइट्वी एफसीसी में टू हंडर्ड थ्री नैंटी बोथ हीट अप हो जाती है लोंग डाई पे इसमें अपनों को पीछे मिलता है मोनो चॉक्स अबर और अपने को इसमें दोनों ही टायर टूबलेस मिलते हैं MRF के रेडियल टायर है दोनों जो की बेस्ट ओक्षन है केटियम के सबसे प्राइब के बारे में आपको सब कोई बता दिया है आप बाइक को ले सकते हो सीटी में हाइवे पे माइलेज अच्छा है और सपोर्टी लोग है इसके साथ आपका करते हैं व्लोग को एंड कैसा लगा आपको मेरी वीडियो केटियम 1.5 के सीशी के बारे में प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब और सपोर्ट करें मुझे थोड़ा था बाइ